बिस्मिल्लाहिरोहमान रहीम असलाम अलेकुम प्यारे दोस्तों सर्दी के इस मौसम में अच्छी दही बनाना बहुत मुश्किल लगता है अक्सर हम दही बनाने के लिए उसको गरम कपड़े में गरम टावल में या किसी गरम जगा पे गरम बिस्तर में रखते हैं ताके जो द दूद है और दूद है और दूसरा दही जो है जो दही कि मैंने तीन डेबल स्पून अलड़ी डाली है यानि थोड़ा जादा मिदार में मुसके अंदर दही डालेंगे ताके जो हमारा दही है वो सही से बन जाए रिखिए दूद गरम हो चुका है बिल्कुल सही नियर तो दूद होना शुरू हो जाता है इसके दो तीन मिनट बाद दूद बॉil होना शुरू हो जाएगा मैं इतना करम दूद जो ले लिया है इसको मैं अपने बॉल में डाल दूगी जिसमें मैंने पहले से अलरडी दही डाला हुए थोड़ा सा अब हम दूद को बॉल के अंदर टीक है डाल के तो अब हम इसको ऊपर से कवर करके छोड़ देंगे ओवर नाइट हम चोड़ेंगे तो हमारा जो दही है वह बहुत जबदसा रेडी हो जएगा यह देखिए यहां मैंने दूद डाल दिया है बौल के अंदर और इसको कवर कर देंगे सर्दी में बहुत असा बलके वह थोड़ा ज्यादा हो यहां पर मैंने तीन टेबल स्पून दिया था यहां पर सुबह हो गई है आप यह देखिए मैंने देही का डखकन उता रहा है और हमारा जो देही है वह बिल्कुल रेडी हो चुका है बिल्कुल हमने इसके साथ कुछ ऐसा नहीं कि इसको हमन देखिए कितना जबदस कितना अच्छा गाड़ा देही हमारा जो है वह बन चुका है यह देखिए बिल्कुल नहीं टूट रा बिल्कुल इस तरह से एक जान सा हमारा जो देही है वह रेडी है आप ज़रू ट्राइब कीजेगा और बताईगा कि क्या आप से भी इसी तरह देही बनता है